उधारण 21 जिवाएं PQ तथा RS वृत के बाहर एक बिंदू M पर एक दुसरे को काटती है यदि MQ बराबर 3 cm, MP बराबर 8 cm तथा MS बराबर 4 cm है तो MR तथा जिवा RS की लंबाई ज्याद केजिए हल दिया गया है, दिया गया है MQ बराबर 3 cm, MP बराबर 8 cm तथा MS बराबर 4 cm बाना MR जिसे हमें गयाद करना है, माना MR बराबर X cm हम जानते हैं, हम जानते हैं कि यदि किसी वृत की जिवाएं एक दूसरे को वृत के अंतरगत या बहीरगत प्रतिछेत करती हैं, तो किसी एक जिवा के खंडों से बनने वाले आयत का शेतरफल दूसरे जिवा के खंडों से बनने वाले आयत के शेतरफल के बराबर होता है, अर्थात यहां पर हमारे पास है MQ गुणा MP बराबर MS गुणा MR यहां MQ का मान हमने हमारे पास दिया है 3 cm, गुणा MP का मान हमारे पास 8 cm है MS 4 cm है और MS 4 cm है MR जो है उसके स्थान पे हम MR लिखेंगे उस तरह से MR का मान जो है 8 यह 24 और 4 का पक्षांतर करेंगे तो बटा 4 इस तरह से हमने MR बराबर 24 बटा 4 बराबर 6 cm ग्याद किया जीवा RS जो है वह MR रिण MS होँगा जीवा RS का जो मान है हम MR में से MS को घटाएंगे तो जीवा RS का मान हमें प्राप्त होँगा MR जो है 6 cm जो हमने ग्याद किया और MS 4 cm हमारे पास दिया हुआ है इस तरह से हमने जीवा की जो लंबाई ग्याद की है वह है 6 में से 4 इस दो सेंटी मेटर इस तरह से हमने जीवा की लंबाई दो सेंटी मेटर ग्याद की यह सुधारान का हल होगा भंधяг में जीवा मेटर ठीवा जीवा का हमस्ट खी हैयाद की लंबाई जीवा की लंगह को देगlor जीवाद ki